दोस्तों, आप सभी का फिर से मैं स्वागत करता हूं अपने चैनल LTS में। muthoot Finance के बारे में आज हम बात करेंगे, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं किसी स्टॉक के बारे में आपको उसके पास्ट के 10 वर्षों के रिटर्न बता दूंगा तो आप कहेंगे कि रिटर्न तो कोई भी देख सकता है, लेकिन अब आने वाले समय में कौन इतना रिटर्न बना के दे सकता है उन कंपनियों के बारे में आप ज़रूर जानना चाह रहे होंगे। तो आज हम इसमें देखेंगे muthoot Finance में क्या इसमें पोटेंशियल है या नहीं है, क्योंकि ऐसी बहुत सारी कंपनियां हैं जिन्होंने 10 वर्षों में, चाहे एनबीएफसी की हो, चाहे बैंक्स हो, चाहे अदर सेक्टर्स की रही हो, बहुत अच्छा मुनाफा बना के दिया है। अब चूंकि 10 वर्ष पहले जो रिटेल निवेशक हुआ करते थे, हम आप जैसे लोग, उतनी इन्फॉर्मेशन 10-11 साल पहले उपलब्ध नहीं थी। उपलब्ध थी तो बहुत ज़्यादा डेटा अवेलेबल नहीं हो पाता था क्योंकि इंटरनेट की बहुत कमी थी। मोबाइल के द्वारा आप कोई चीज़ जान नहीं सकते थे। आजकल तो बहुत सारे ऐप्स हैं ऐसे जो आपको सारा कुछ यहाँ पे मालूमात हो जाता है। या डेस्कटॉप लैपटॉप की उपलब्धता सबके पास नहीं हुआ करती थी, ब्रॉडबैंड सबके पास नहीं हुआ करते थे, सब लोग डिपेंड हुआ करते थे अपने ब्रोकर के या फिर जो है फिजिकल जाके ऑफिस में उनके। तो उस तरीके से आज के टाइम पे अगर हम किसी स्टॉक के बारे में जान के आगे आने वाले 5, 10 वर्ष, 15 वर्ष, 20 वर्ष के लिए निवेश करते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर आप समझदारी से किसी कंपनी को आप सेलेक्ट कर ले गए, कोई प्रतिभाशाली कंपनी आपको मिल गई, तो ज़रूर आपका पैसा मोटा बनेगा। शुरुआत से स्टेप बाय स्टेप सब कुछ चलेंगे, जानेंगे। और अगर यदि आपको लगता है तो देखिए, मेरे वीडियो बनाने की वजह से आप मोटिवेट हो जाएं और सारा पूंजी लगा दें और सारी पूंजी लगा दें, ऐसा मत कीजिएगा। हमेशा जो हमारी पॉलिसी रही है कि अगर हम लंबे समय के निवेशक हैं तो बड़ी प्राइस के स्टॉक में हमेशा एक एक शेयर लें। उससे फ़ायदा ये होता है कि अगर आप पूरी पूंजी लगा देंगे तो गिरावट में आप उसका लाभ नहीं ले पाएंगे, क्योंकि मार्केट का जो स्वभाव है, किसी स्टॉक का जो स्वभाव है, वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है। तो हमें बस ये ध्यान देना है कि हमें कितनी ज़्यादा क्वांटिटी किसी अच्छी कंपनी के हम एकुमुलेट कर सकें और नीचे के लेवल के रेट पे। तो आइए चलते हैं। सबसे पहले हम कुछ नंबर्स वगैरह बेसिक देख लेते हैं, वैल्यूएशन वगैरह, उसके पश्चात फिर हम चर्चा करेंगे। देखिए, Muthoot Finance लिमिटेड ग्यारह सौ सड़सठ रुपये की प्राइस पे अभी ट्रेड हो रहा है। एक साल का लो बना चुका है 765 और हाई जा चुका है 1405, यानी कि अभी हाई और लो के मध्य में मिल रहा है। करीब करीब देखें तो हाई के आसपास है। एक वर्ष में रिटर्न वाइज देखते हैं तो 43% के रिटर्न दिखाई दे रहे हैं। जिन्होंने 6 महीने पहले निवेश किया होगा तो हाई से चूंकि काफ़ी नीचे गिर चुका है तो यहाँ पे उनको कोई भी रिटर्न नहीं दिखाई दे रहे हैं। पी रेशियो देखिए यहाँ पे 12.96 का है। अगर आप जो स्टॉक प्राइस है ग्यारह सौ सड़सठ का और जो ये अर्निंग पर शेयर है नब्बे रुपये, इसको जब आप डिवाइड करेंगे ग्यारह सौ सड़सठ से तो आपको एग्जैक्ट जो है प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकल के आ जाएगा। इसी तरीके से प्राइस टू बुक रेशियो यानी कंपनी की जो वर्थ है पर शेयर और जो स्टॉक प्राइस चल रहा है वो करीब 3.23 टाइम्स चल रहा है। डिलीवरेबल है 34% और डिविडेंड यील्ड यानी कि जो वर्तमान स्टॉक प्राइस चल रहा है उस हिसाब से जो भी इसने डिविडेंड पर शेयर दिया है उसको आप अगर डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे 1.28 परसेंट रिटर्न आपको मिल रहा है। छियालीस हज़ार आठ सौ सत्तावन करोड़ की जो इसकी मार्केट कैपिटल है, जो कि एक लार्ज कैप में आती है। दस रुपये पर शेयर की इसकी फेस वैल्यू है, ये याद रखिएगा, इस पर हम आगे चर्चा करेंगे। और इसकी जो लिस्टिंग हुई थी 6 मई 2011 को, यानी कि करीब 10 वर्ष होने को आए हैं। शुरू में हम रिटर्न भी देख ही लेते हैं ताकि जो है आगे इस पर हमें हेल्प हो सके। अब देखिए रिटर्न वाइज अगर हम देखते हैं तो मान लीजिए कि अगर आपने एक लाख रुपए लगाए हैं एक साल पहले तो आपको तैंतालीस प्रतिशत के रिटर्न मिल रहे हैं, लेकिन अगर आपने तीन वर्ष पूर्व इस कंपनी में पैसा निवेश किया है तो एक सौ सत्तर प्रतिशत के जो रिटर्न यहाँ पे मिल रहे हैं, यानी कि आपका एक लाख रुपया दो लाख सत्तर हज़ार बन चुके हैं। पर यदि आपने पाँच वर्षों पूर्व यानी कि साठ मंथ पहले आपने निवेश किया इस कंपनी में एक लाख रुपए, ये एक अनुमान के लिए कि एक लाख रुपए को हमने यहाँ पे रखा है, तो आपका पैसा बन चुका है पाँच लाख चौहत्तर हज़ार, यानी कि एक शानदार रिटर्न है। अगर आपका पैसा पाँच सालों में पाँच गुना भी हो जाता है, इतनी गिरावट के बावजूद जो स्टॉक प्राइस है चौदह सौ से काफ़ी नीचे आ चुका है ग्यारह सौ के आसपास, उसके बावजूद भी अगर पाँच वर्षों में फाइव टाइम्स के आसपास आपको मिल रहा है तो बहुत बड़ी बात है। अगर मान लीजिए हम दूसरे साइड पे टिकर टेप पे आते हैं यहाँ पे, तो देखिए default probability, low probability of default और quality check, satisfactory performance in quality checks, growth score among the top performance in growth score. और यदि बेसिक देख लें तो intrinsic value current price is less than the intrinsic value, यानी कि जो फेयर वैल्यू है उससे नीचे ट्रेड कर रहा है। और return versus F D, of course return हमने देखे किस प्रकार के बना के दिए, डिविडेंड भी देखेंगे कितना दिया है। एंट्री पॉइंट यहाँ पे कहा गया है कि good time to consider as stock is not in overbought zone, मतलब काफ़ी बिकवाली हो चुकी है और नो रेड फ्लैग्स, किसी प्रकार का यहाँ पे जोखिम नहीं है। तो यहाँ पे रेवेन्यू और प्रॉफिट देखें कंसिस्टेंट जो है प्रतिवर्ष ग्रोथ देखी जा रही, चाहे वो प्रॉफिट हो चाहे रेवेन्यू। इनका बिजनेस मॉडल ऐसा है कि कोविड के समय भी अगर आप देखेंगे तो चूंकि गोल्ड लोन देती है तो इस वजह से जो व्यापारी होते हैं अगर उनको शॉर्ट टर्म लोन वगैरह चाहिए तो बहुत ज़्यादा ई एम आई उम आई के चक्कर में नहीं पड़ते कि पर्सनल लोन अदर बैंक से ले लें, other N B F C other N B F C ले लें। मुझे लगता है ऐसी एन बी एफ सी कंपनियों को प्रेफर करते हैं कि हमें चट मंगनी पट वाला चक्कर चाहिए, लो गोल्ड और हमें इतना सोना दे दो, हमें इतने दिन के लिए ज़रूरत है, है ना। तो बिजनेस मॉडल इनका काफ़ी कमाल का है। अगर हम सर्विसेज में देखते हैं तो देखिए जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं gold loan, insurance, foreign exchange, Muthoot I will, digital and cashless, सुनहरी सोच, small medium enterprise loan, housing finance, gold coin, NCD, PAN card, vehicle loan, loan at home, personal loan, money transfer, mutual funds, micro finance, big business loan, corporate loan, इस प्रकार के इनके प्रोडक्ट्स हैं जिनके माध्यम से इनकी आय होती है। बच्चन साहब इसके जो है ब्रांड एम्बेसडर हैं। अब रही बात कि हमें इसमें पोटेंशियल कैसा देखना चाहिए। अगर हम वर्तमान समय देखते हैं तो muthoot Finance जो है अन्य एनबीएफसी के मुकाबले अगर देखें तो बिजनेस वाइज अगर हम देखते हैं तो नंबर वन है, गोल्ड लोन का व्यापार है और सुरक्षित है मतलब कैसा होता है कि लोग सोना रखते हैं, उसके बावजूद वो लोन लेते हैं, तो कंपनी को एक तरीके से सिक्योर लोन भी कह सकते हैं, जो कंपनी देती है एक तरीके से सिक्योर लोन भी कह सकते हैं। दस की फेस वैल्यू हो तो भविष्य में कभी ना कभी जब बहुत बड़ा प्राइस हो जाएगा स्टॉक प्राइस, तो अपनी फेस वैल्यू तोड़ते तोड़ते हैं ताकि उनमें जो है ट्रेडिंग होती रहे, लोग निवेश करते रहें, क्योंकि बहुत बड़ा प्राइस होने की वजह से बहुत ज़्यादा क्वांटिटी कोई ले नहीं सकता। जो रिटेल निवेशक होते हैं वो भी थोड़ा बचते हैं बड़ी प्राइस के स्टॉक से। जैसा कि आपको उदाहरण मैं दूं, अगर डिक्सन टेक्नोलॉजी का मैं उदाहरण दूं जो बीस हज़ार के आसपास हो गया था, तब उन्होंने जो है दस के फेस वैल्यू से दो के फेस वैल्यू पे आ गए और फाइव टाइम्स जो है करेक्ट हो चुका। तो आपने देखा। और अल्काइल अमाइन भी अभी बहुत बड़ा प्राइस हो चुका था, तो पाँच से दो की फेस वैल्यू पे आए हैं, उसी के रेशियो में जो है स्टॉक प्राइस करेक्ट हो चुका है। बाकी वैल्यूएशन वैल्यू उसकी वही रहती है। तो इसमें गुंजाइश है कि मान लीजिए अगर आपके पास एक शेयर भी है तो जब भी दस से एक के फेस वैल्यू पे आएगा तो यहाँ पे टेन टाइम्स आपके शेयर्स हो जाएंगे। मान लीजिए फिर भी स्टॉक प्राइस इतनी ज़्यादा कंपनी कमाई हो रही है, लोग वैल्यू दे रहे हैं, स्टॉक प्राइस फिर भी बढ़ता जा रहा है, तो फिर ये बोनस देना शुरू करेगी। उसके माध्यम से जिस जिस रेशियो में देगी उस हिसाब से आपके जो है स्टॉक प्राइस, आपके जो है स्टॉक्स बढ़ते जाएंगे। डिविडेंड रेगुलर देती है बीस रुपये पर शेयर के हिसाब से, अभी लास्ट डिविडेंड दिया था और प्रत्येक साल जो है डिविडेंड पे करती है कंपनी। रिटर्न आप देख ही चुके हैं कि पाँच वर्षों में पाँच गुना कर दिया है, तीन सालों में बढ़िया रिटर्न दिए हैं, लास्ट ईयर में भी करीब तैंतालीस प्रतिशत रिटर्न आज की डेट में गिरावट में भी मिल रहे हैं। तो देखिए इनका ब्याज का काम है, ये धंधा कभी बंद नहीं होने वाला। लोगों को ज़रूरत होती है, वो पैसा उठाते हैं अपने बिजनेस के लिए या अपने पर्सनल खर्चों के लिए और इनको इंटरेस्ट पे करते हैं, तो ये बिजनेस भी चलता रहेगा। गोल्ड लोन एक तरीके का सिक्योर हो जाती है कंपनी की। मान लीजिए अगर जो अनसिक्योर लोन प्रोवाइड करते हैं उनके मुकाबले इनके पास अपना सोना रखते हैं, अगर किसी प्रकार की समस्या हुई तो ये आपके सोने को जो है नीलाम कर सकते हैं। वैल्यूएशन भी देखें तो अभी फेयर वैल्यू पे मिल रही है, यानी कि बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है। इस तरीके से अगर हम कंपनी को जज करके पाँच से दस वर्षों के लिए अगर हम रखते हैं, और हमारा टारगेट होता है स्टॉक प्राइस से मतलब नहीं होता, हमें बस इस चीज़ पे फोकस करना चाहिए कि अगर हमें कंपनी अच्छी लगती है तो हम उसके धीरे धीरे एक एक करके हर गिरावट में दो दो करके चार चार करके अल्टीमेटली एक लंबे समय में लंबे समय में आपके पास इतनी ज़्यादा क्वांटिटी हो जाए, फिर जब कभी वो स्प्लिट हो या बोनस दे तो आपके क्वांटिटी उसी के प्रोपोर्शन में बहुत सारे हो जाएं। और जब पर शेयर कोई डिविडेंड पे करे कंपनी, मात्र डिविडेंड से आपकी इतनी इनकम हो जाए कि आपका जो खाता है वो भर जाए, आपका खर्चा पानी सब उसी से चल जाए। तो ये सारे जो इन्फॉर्मेशन आज हम बता रहे हैं ये पहले उपलब्ध नहीं थी। आज आपको जो हमने ये सब चीज़ें बताई ये आपको जो है उपलब्ध हैं। आप चाहे बीएसई के साइट पर जाएं, चाहे एनएसई के साइट पर जाएं, चाहे इनकी खुद की वेबसाइट पर जाएं, इनके फाइनेंशियल्स वहाँ पे अपडेटेड हैं, कॉर्पोरेट जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो सारी चीज़ें आज उपलब्ध हैं। तो किसी भी कंपनी के बारे में जानना बहुत आसान हो गया है। तो इसीलिए मैं कहता हूँ कि अपने पोर्टफोलियो में आप इतने अच्छे शेयर्स रखिए, इतनी अच्छी कंपनियाँ रखिए, उनको सेलेक्ट करने में आपको भले ही चाहे दो महीने का तीन महीने का टाइम लग जाए, लेकिन अच्छे अच्छे स्टॉक्स आप रखते जाइए, उनका बिजनेस मॉडल को समझते जाइए और मुझे लगता है एक लंबे समय में अगर आपकी किस्मत भी अच्छी रही, सब कुछ साथ दे रहा, तो आप बहुत बढ़िया पैसा बना पाएंगे। लेकिन आपको अपने आप को पहचानना भी आवश्यक है। हो सकता है कि आज आप किसी कंपनी के स्टॉक को चुन के रख लें और रोज़ अगर उस स्टॉक को देखते हैं कि कैसा परफॉर्म कर रहा है, तो फिर आप ट्रेडर हैं, आप इन्वेस्टर नहीं हैं, राइट। अगर आपको लगता है कोई कंपनी बढ़िया है तो आप बस उसमें भूल जाइए लेके, जब गिरावट हो फिर ले लीजिए, बीच-बीच में देखते रहिए जब तक कोई बड़े इश्यूज ना आ जाएं। मान लीजिए कॉर्पोरेट गवर्नेंस को लेके, मान लीजिए प्रमोटर की तरफ से कोई समस्या हो गई, फ्रॉड हो गया, या फिर क्वार्टर के नतीजे, रिजल्ट्स बहुत ख़राब आ रहे हैं, लगातार कई क्वार्टर्स ख़राब आ रहे हैं। अभी तो इसलिए ख़राब आने की संभावना है अदर कंपनीज़ की, क्योंकि अभी तो कोविड नाइन्टीन है, ये तो जग जाहिर है। लेकिन फिर भी देखिए muthoot Finance हो गई या और भी कंपनियां हो गई, आपको जो कंपनी अच्छी लगती हो, चाहे मन्नापुरम चाहे मुथूट, आपको बस उनके कुछ अच्छी चीज़ें देखनी है और अगर कंपनी आपको सही वैल्यू पे मिल रही है थोड़े थोड़े शेयर्स लेते जाएं, क्योंकि ना तो ये बहुत तेज़ से भागने वाली हैं कि आपके हाथ से चीज़ें निकल जाएंगी इसलिए बहुत सारा आप ले लें, क्योंकि फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनियां हैं। तो इस तरीके से चुनाव करें, सेलेक्ट करें किसी कंपनी का। आशा है कि आपको काफ़ी यहाँ से हेल्प मिली होगी। यहाँ पे फिर से मैं कह देता हूँ कि यहाँ पे कोई ख़रीदारी या बेचने की कोई रिकमेंडेशंस नहीं है। किसी कंपनी के बारे में हम आपको अच्छे से बताते हैं, पूरी कोशिश रहती है ताकि आप और अपनी स्टडी कर सकें, उस तरीके से आप निर्णय लेने में सक्षम हो सकें। तो आपके भी सुझावों का स्वागत रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद।